नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 29 दिसंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जननायक पुस्तकालय एवं राज्य डिजिटल अध्ययन केंद्र में ऐसे करे आवेदन। कौशल के विश्व स्तरीय प्रतियोगिता में भाग लेने का सुनहरा अवसर। मनोज बाजपेयी ने भोजपुरी में स्कूल के बच्चों से की बात। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 का खिताब जीतेगी ये टीम, युवराज की भविष्यवाणी। फ्लाइट के कैंसिल या लेट होने पर मिलेगा इतना रिफंड। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। असिस्टेंट Supervisor के 209 पदों पर निकली भर्ती। एआई इंजीनियरिंग सर्विसेज लिमिटेड के द्वारा असिस्टेंट Supervisor के 209 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो आधिकारिक वेबसाइट A I E S L dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 15 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो जारी सूचना के अनुसार उम्मीदवार के पास बीएससी, बीकॉम, बीए की डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा किसी भी विषय में मान्यता प्राप्त संस्थान से कंप्यूटर में सर्टिफिकेट कोर्स न्यूनतम एक वर्ष के कोर्स का होना चाहिए। इसके साथ ही संबंधित फील्ड में न्यूनतम एक साल का कार्य अनुभव होना चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। जननायक पुस्तकालय एवं राज्य डिजिटल अध्ययन केंद्र में ऐसे करे आवेदन। बिहार सरकार के पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के द्वारा आईपीआरडी के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि राज्य के पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं जैसे सिविल सेवा, मेडिकल, जेईई मेन एवं आईआईटी बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा के लिए जननायक पुस्तकालय एवं राज्य डिजिटल अध्ययन केंद्र में निःशुल्क प्रशिक्षण उपलब्ध करवाया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन कक्षाओं का संचालन केंद्र पर ऑफलाइन तरीके से होगा और साथ ही विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी कक्षा संचालन का सीधा प्रसारण किया जाएगा। ऐसे में जननायक पुस्तकालय एवं राज्य डिजिटल अध्ययन केंद्र में आवेदन करने के लिए state dot Bihar dot G O V dot in slash B C E B C W E L F A R E slash citizen home dot H T M L पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन किया जा सकता है। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। ऐसे में इसके लिए आवेदन करने के लिए अब आपके पास कुछ दिन बाकी रह गए हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जालान संग्रहालय के बारे में। जालान संग्रहालय किला हाउस भारत के patna बिहार में स्थित एक निजी संग्रहालय है। यह बिहार राज्य के एकमात्र दो निजी संग्रहालयों में से एक है। किला हाउस उत्तरी भारत में बिहार राज्य के पुराने शहर patna में गंगा नदी के तट पर एक निजी आवासीय घर है। 1919 में निर्मित यह घर ऑब्जेक्ट्स डी आर्ट और प्राचीन वस्तुओं के संग्रह के लिए जाना जाता है, जो दीवान बहादुर राधा कृष्ण जालान की व्यक्तिगत उपलब्धि है, जो एक व्यापारी और एक कला संग्राहक थे।
यह इमारत अंग्रेजी और डच शैली में है और स्थानीय रूप से इसे किला हाउस के नाम से जाना जाता है। लगभग दस हजार वस्तुओं का संग्रह, जिनमें से अधिकांश आधुनिक काल से संबंधित है, उनमें पत्थर, धातु, टेराकोटा, हाथी दांत, कांच और चीनी मिट्टी के बर्तन शामिल है। कला वस्तुओं में से कई यूरोपीय हैं और कुछ एशिया के सुदूर और निकट पूर्वी देशों से हैं। इमारत का एक हिस्सा जलान परिवार का निजी आवासीय क्षेत्र बना हुआ है। संग्रहालय आगंतुकों के लिए खुला रहता है, हालांकि यात्रा से 48 घंटे पहले पूर्व नियुक्ति आवश्यक है। बिहार में वंशावली बनाने के लिए देने होंगे आपको इतने शुल्क। अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जिस व्यक्ति को वंशावली प्रमाण पत्र की आवश्यकता है, वे शपथ पत्र पर अपने वंशावली का विवरण एवं स्थानीय निवासी होने के साक्ष्य के साथ एक लिखित आवेदन संबंधित ग्राम पंचायत सचिव को देंगे और साथ ही आवेदन के साथ वे नगद दस रुपए का शुल्क भी पंचायत कार्यालय में पंचायत सचिव के पास जमा करेंगे। ऐसे में अगर उनके द्वारा यह शुल्क जमा नहीं किया जाता है तो उनके आवेदन को स्वीकार नहीं किया जाएगा। वहीं पंचायत जमा किए गए शुल्क के एवज में आवेदक को प्राप्ति रसीद उपलब्ध करवाएगा। यह शुल्क राशि पंचायत निधि का हिस्सा बनेगी और पंचायत सचिव ऐसे प्रत्येक आवेदन का विवरण इस हेतु विशिष्ट रूप से संधारित पंजी में दर्ज करेगा। दोबारा वंशावली निर्गत करने हेतु आवेदक को पंचायत सचिव के पास सौ रुपए का शुल्क जमा करना होगा। बता दें कि पंचायत सचिव आवेदन प्राप्ति के अधिकतम सात दिनों के अंदर जांचोपरांत उपलब्ध कराए गए कागजात कागजातों से संतुष्ट होकर आवेदन पत्र पर ही उपांत में सील, मुहर और तिथि के साथ अपनी अनुशंसा गंतव्य अंकित कर संबंधित ग्राम कचहरी सचिव को औपचारिक रूप से अग्रतर कार्रवाई करने हेतु उपलब्ध करा देगा। अग्रसारित आवेदन की छायाप्रति पंचायत सचिव अपने कार्यालय में सुरक्षित रखेगा, दर्ज करेगा तथा उसे अविलंब ग्राम कचहरी से सरपंच के पास स्वीकृति हेतु उपस्थित करवाएगा। कौशल के विश्व स्तरीय प्रतियोगिता में भाग लेने का सुनहरा अवसर। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा आईपीआरडी के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि आपके पास कौशल के विश्व स्तरीय प्रतियोगिता में भाग लेने का सुनहरा अवसर है। बता दें कि इस प्रतियोगिता में आप अपने हुनर को दिखा सकते हैं। ऐसे में अगर आप इस प्रतियोगिता में भाग लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस प्रतियोगिता में वही युवक युवती भाग ले सकते हैं जिनकी न्यूनतम उम्र पंद्रह वर्ष और अधिकतम उम्र पच्चीस वर्ष हो। वहीं इस स्किल ओलंपियाड में भाग लेने के इच्छुक अभ्यर्थी अपना registration skill India digital dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख सात जनवरी दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित की गई है। आठ साल बाद एक जनवरी को खुला रहेगा Jungle Safari. कुछ ही दिन में नए साल की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इस बार वाल्मीकि टाइगर रिजर्व भी नए साल में पर्यटकों के स्वागत के लिए तैयार है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि करीब आठ साल के बाद Jungle Safari पर्यटकों के लिए खुला रहने वाला है। इसको देखते हुए वन विभाग के द्वारा पिकनिक और वन भ्रमण पर आने वाले पर्यटकों के लिए गेस्ट हाउस की बुकिंग शुरू कर दी गई है। वहीं नए साल के दौरान वीटीआर प्रशासन की ओर से गश्ती भी बढ़ाई जाएगी।
जंगल क्षेत्र में ध्वनि यंत्र बजाने पर बैन रहेगा। वन विभाग के एक द्वारा नए साल को लेकर वन कर्मियों की छुट्टी को भी रद्द कर दिया गया है। ऐसे में वन विभाग में कार्यरत कर्मी वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए गश्त करते रहेंगे। इस बारे में गोवर्धना वन रेंज के रेंजर सुजीत कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि नव वर्ष के अवसर पर आने वाले पर्यटकों में शरारती तत्व अंदर न आए, इसको लेकर गश्ती बढ़ा दी गई है। सभी वन्य कर्मियों की छुट्टी पाँच जनवरी तक रद्द कर दी गई है। वहीं वन संरक्षण डॉक्टर निशा मनी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि बाहर से आने वाले पर्यटकों को नए साल के मौके पर Jungle Safari की सुविधा दी जाएगी। आज बिहार में यहाँ लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 29 दिसंबर को बिहार शरीफ प्रखंड परिसर स्थित श्रम भवन में एक दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें एक हजार से ज्यादा रिक्तियों को भरा जाएगा। बता दें कि इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि आज लगने वाला यह रोजगार मेला सुबह साढ़े दस बजे से शुरू होगा, जो कि शाम चार बजे तक चलेगा। वहीं इस रोजगार मेला में वही लोग भाग ले सकते हैं जिनके द्वारा एनसीएल पोर्टल पर जिला नियोजनालय nalanda पर अपना निबंधन करवाया गया होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस रोजगार मेला में कक्षा आठवीं पास से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट तक के छात्र छात्रा भाग ले सकते हैं। patna में क्रिकेट खेलेंगे अजिंक्य रहाणे, संजू सैमसन और पृथ्वी शॉ। पाँच जनवरी 2024 से रणजी सत्र की शुरुआत होने वाली है, जिसमें बिहार का भी प्रवेश हो रहा है। ऐसे में इस चार दिवसीय चार मैच बिहार की राजधानी patna में भी खेले जाएंगे। बता दें कि यह मैच patna में स्थित मोइनुल हक स्टेडियम में खेला जाएगा, जिसमें अजिंक्य रहाणे, पृथ्वी शॉ, संजू सैमसन और यशस्वी जायसवाल खेलते नजर आने वाले हैं। ऐसे में प्रदेश के कप्तान आशुतोष अमन, विपिन सौरभ, बाबुल कुमार, शकीबुल गनी और अभिजीत साकेत इन नामी खिलाड़ियों के सामने अपना बेहतर प्रदर्शन दिखाते हुए जीत हासिल करने की कोशिश करेंगे। मालूम हो कि पिछले सत्र में प्लेट ग्रुप की विजेता होने के कारण पहली बार बिहार एलिट ग्रुप में शामिल है। वहीं इनके अलावा इस एलिट ग्रुप में मुंबई, केरल, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश जैसे बड़े टीम भी शामिल हैं। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे अहम शर्मा के बारे में। अहम शर्मा एक भारतीय अभिनेता है। इन्होंने उन्नीस सौ बासठ माई कंट्री लैंड सहित कई बॉलीवुड फिल्मों में भी अभिनय किया है, जिसका प्रीमियर उनहत्तरवें कान्स फिल्म फेस्टिवल के मार्चे डू फिल्म में हुआ था। बता दें कि अहम शर्मा की सबसे ज्यादा पहचानी जाने वाली टीवी भूमिकाओं में महाभारत में कर्ण, ब्रह्म राक्षस में ऋषभ श्रीवास्तव और विक्रम बेताल की रहस्य गाथा में विक्रमादित्य शामिल है। अहम शर्मा ने अपने अभिनय की शुरुआत वर्ष 2008 से की। उन्होंने गुलखान के प्रोडक्शन डेब्यू चांद के पार में रेहान की भूमिका निभाई। 2009 में अहम शर्मा ने अपनी film suspense crime thriller Blue Orange की रिलीज के साथ हिंदी सिनेमा में पदार्पण किया। अहम शर्मा का 2013 का पहला प्रोजेक्ट नीता शेट्टी के साथ डरावनी हॉरर श्रृंखला फियर फाइल्स डर की सच्ची तस्वीर में एक एपिसोडिक हिस्सा थे। 2013 के महाभारत टीवी श्रृंखला में उन्हें सफलता मिली। उनके अभिनय ने उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए इंडियन टेली अवार्ड का पुरस्कार दिलाया। 2014 में ब्रिटिश साप्ताहिक समाचार पत्र ईस्टर्न आई द्वारा विश्व के 50 सबसे सेक्सी एशियाई पुरुषों के ग्यारहवें संस्करण में अहम शर्मा को 26वां दर्जा दिया गया था।
फ्लाइट के कैंसिल या लेट होने पर मिलेगा इतना रिफंड। इन दिनों उत्तर भारत में कोहरे का कहर जारी है। ऐसे में कई बार ट्रेन और फ्लाइट लेट हो जाती है तो वहीं कई बार हमारी फ्लाइट छूट भी जाती है या हम उसे कैंसिल करना चाहते हैं। ऐसे में कई लोगों के मन में यह सवाल होता है कि फ्लाइट लेट या कैंसिल करने पर कितना रिफंड मिलता है। तो हम आपको बता दें कि फ्लाइट कैंसिल होने की स्थिति में एयरलाइंस या तो कस्टमर को ऑल्टरनेट उड़ान उपलब्ध कराती है या फ्लाइट टिकट के पूरे रिफंड के साथ अलग से मुआवजा भी देगी। वहीं ऐसी स्थिति में इन यात्रियों को खाना भी मुहैया कराया जाएगा। वहीं फ्लाइट में देरी की स्थिति में कस्टमर्स को मिल और रिफ्रेशमेंट उपलब्ध करवाई जाती है। इसके अलावा यात्री को वैकल्पिक फ्लाइट टिकट का पूरा रिफंड या होटल देना जरूरी है। सीटों की ओवर बुकिंग के मामले में एयरलाइन को पहले वॉलंटियर्स को अपना सीट छोड़ने के लिए कहना होगा। वहीं अगर कोई यात्री फ्लाइट में चढ़ने से इनकार करता है तो एयरलाइन को एक घंटे के अंदर रिप्लेसमेंट फ्लाइट मुहैया करानी होगी। यदि ये संभव नहीं हुआ तो एयरलाइन को फ्लाइट टिकट का 200 प्रतिशत और एयरलाइन फ्यूल सरचार्ज देना होगा। अगर दूसरी फ्लाइट 24 घंटे बाद है तो एयरलाइन को किराए का 400 प्रतिशत तक देना होगा। इस दिन से दर्ज कराए बीपीएससी टीआरई की शिकायत और डॉक्यूमेंट में सुधार। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा दूसरे चरण के शिक्षक भर्ती की परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और साथ ही काउंसलिंग की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। मगर ऐसे में वे अभ्यर्थी जिनके पास बीपीएससी टीआरई दो दशमलव शून्य को लेकर कोई आपत्ति है और वह शिकायत करना चाहते हैं या डॉक्यूमेंट में किसी प्रकार का सुधार करवाना चाहते हैं तो इसको लेकर बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि टीआरई दो दशमलव शून्य शिकायत पोर्टल तीन से तेरह जनवरी तक खुला रहेगा। ऐसे में इस दौरान अभ्यर्थी अपनी शिकायत पोर्टल पर दर्ज करा सकते हैं। वहीं दूसरे ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि हम जानते हैं कि कुछ टीआरई उम्मीदवारों ने अपने दस्तावेज अपलोड करने में गलतियां की हैं, इसे सही करने के अंतिम अवसर के रूप में हमारा पोर्टल सफल उम्मीदवारों के लिए खुला रहेगा। टीआरई एक दशमलव शून्य अनुपूरक तीस दिसंबर से एक जनवरी तक और टीआरई दो दशमलव शून्य के लिए तीन से सात जनवरी तक। मनोज बाजपेयी ने भोजपुरी में स्कूल के बच्चों से की बात। बीते 25 दिसंबर को बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक मनोज बाजपेयी अपने परिवार के साथ अपने पैतृक आवास बेतिया के गौनाहा प्रखंड स्थित बेलवा गांव पहुंचे। इस दौरान मनोज बाजपेयी उत्क्रमित मध्य विद्यालय बेलवा स्कूल पहुंचे और वहां के बच्चों से भी बातचीत की। बता दें कि मनोज बाजपेयी ने स्कूल के छात्रों से भोजपुरी में बात की और उन्हें बताया कि कुछ भी बनना असंभव नहीं है। ऐसे में आप जो भी बने उसमें ईमानदार बने और मेहनत करें। आपको जो भी बनने की इच्छा हो उसके लिए लगन के साथ तैयारी करें और उसके लिए मेहनत करें। उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूं कि सभी बच्चे पढ़े और आगे बढ़े। सरकार द्वारा चलाए जा रहे निपुण बिहार मिशन की मैं सराहना करता हूं। उन्होंने कहा कि मैं अभिभावकों से भी अपील करता हूं कि वे अपने बच्चों को प्रतिदिन स्कूल भेजें।
अयोध्या से दरभंगा के बीच इन बारह स्टेशनों पर रुकेगी अमृत भारत एक्सप्रेस। 30 दिसंबर से अयोध्या से दरभंगा के बीच अमृत भारत एक्सप्रेस ट्रेन के परिचालन की शुरुआत होने वाली है, जिसकी शुरुआत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हरी झंडी दिखाकर की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अयोध्या से दरभंगा के बीच यह ट्रेन कुल बारह स्टेशनों पर रुकेगी, जिसमें सबसे पहले ट्रेन अयोध्या से ग्यारह बजे दरभंगा के लिए प्रस्थान करेगी। इसके बाद यह ट्रेन ग्यारह पचपन बजे मनकापुर स्टेशन पहुंचेगी। एक बजकर दो मिनट पर बस्ती स्टेशन, दो बजकर उनतालीस मिनट पर गोरखपुर स्टेशन, दो बजकर इक्यावन मिनट पर कप्तानगंज स्टेशन, चार बजकर अड़तीस मिनट पर बघा स्टेशन, पांच बजकर चालीस मिनट पर नरकटियागंज स्टेशन, छह बजकर बयालीस मिनट पर रक्सौल स्टेशन, सात बजकर चौवालीस मिनट पर बैरगनिया स्टेशन, आठ बजकर छियालीस मिनट पर sitamarhi स्टेशन, नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर जनकपुर रोड स्टेशन, दस बजकर दस मिनट पर कमतौल स्टेशन और ग्यारह बजकर पचास मिनट पर दरभंगा स्टेशन पर ट्रेन पहुंच जाएगी। CUET PG 2024 के लिए आवेदन प्रक्रिया हुई शुरू। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो पोस्ट ग्रेजुएट में अपना नामांकन करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन की शुरुआत कर दी गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website C U E T dot N T A dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 24 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि इस परीक्षा के माध्यम से भारत के किसी भी केंद्रीय विश्वविद्यालय में दाखिला लिया जा सकता है। वहीं एनटीए के द्वारा परीक्षा के लिए जारी किए गए कैलेंडर के अनुसार इसकी परीक्षा 11 मार्च 2024 से शुरू होगी, जो कि 28 मार्च 2024 तक चलेगी। वहीं इसका रिजल्ट परीक्षा खत्म होने के तीन सप्ताह के अंदर जारी कर दिए जाएंगे। जानिए बिहार के मौसम का हाल। राजधानी समेत प्रदेश का मौसम बदला हुआ नजर आ रहा है। अधिकतम व न्यूनतम तापमान में वृद्धि होने से ठंड का प्रभाव बहुत कम है। मौसम विज्ञानी आशीष कुमार ने बताया कि प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव नहीं होने व पूर्वा के कारण ठंड का प्रभाव कम हो रहा है। कोहरे का प्रभाव भी कम हो रहा है। वहीं दूसरी ओर इन दिनों चक्रवातीय हवा का क्षेत्र बांग्लादेश व आसपास समुद्र तल से एक दशमलव पाँच से तीन दशमलव एक किलोमीटर के बीच बना हुआ है। अगले पांच दिनों के दौरान तापमान में किसी बड़ी गिरावट की संभावना नहीं है। patna सहित अधिसंख्य भागों में सुबह के समय कोहरे का प्रभाव रहेगा। हालांकि धूप निकलने के बाद मौसम सामान्य बना रहेगा। सुबह शाम हल्की ठंड का प्रभाव रहेगा। patna स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर आशीष कुमार के अनुसार 30 दिसंबर से एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ उत्तर पश्चिमी भारत को प्रभावित करने की संभावना है, जिसके बाद मौसम में बदलाव होने की संभावना है। अगले तीन दिनों के दौरान सुबह के समय राज्य के अधिकांश भागों के एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान है, लेकिन अगले पांच दिनों के दौरान राज्य के न्यूनतम एवं अधिकतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है।
ऑपरेशन मुस्कान से अब तक 1000 लोगों को मिले उनके मोबाइल फोन। कई बार ट्रेन से सफर करने के दौरान हमारा मोबाइल फोन हमसे गुम हो जाता है या किसी के द्वारा चोरी कर ली जाती है, जिससे कि हमें काफी चिंता होती है। इसी चिंता को देखते हुए लोगों के खोए हुए मोबाइल को उनके असली मालिक के पास पहुंचाया जा सके, इसके लिए patna पुलिस के द्वारा ऑपरेशन मुस्कान की शुरुआत की गई थी, जिसके अंतर्गत अब तक patna रेल पुलिस के द्वारा एक हजार लोगों को उनका मोबाइल फोन उन्हें लौटा दिया गया है, जिसकी कीमत एक करोड़ सत्तर लाख रुपए आंकी जा रही है। इस बारे में रेल एसपी अमृतेंदु शेखर ठाकुर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि आज तक वर्ष 2023 में लगभग 1000 से अधिक मोबाइल बरामद कर उनके असली मालिक तक पहुंचाया गया है। वहीं बीते दिन इस ऑपरेशन मुस्कान के तहत कुल एक सौ चौवन मोबाइल रिकवरी करके असली धारकों को वापस किया गया है। बिहार में कार्गो वाहनों को Dry port तक पहुंचने के लिए बनेगा ग्रीन चैनल। आयात निर्यात कार्गो वाहन की बेकार की देरी को रोकने और ट्रक और दूसरे वाहनों को समय पर Dry port तक पहुंचाने के लिए ताकि औद्योगिक उत्पादों को समय पर पहुंचाया जा सके, इसके लिए बिहार सरकार की ओर से ग्रीन चैनल की पहचान की जाने वाली है। यह रणनीति निवेश की संभावनाओं को देखते हुए बनाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ग्रीन चैनल के विकसित होने से इंडस्ट्रियल टर्मिनल, परिवहन क्षेत्र, राज्य मार्ग, एक्सप्रेसवे, निवेश क्षेत्र और औद्योगिक गलियारों की पहचान हो सकेगी। वहीं एग्जिम कार्गो चैनल में परिवहन क्षेत्रों और टर्मिनलों में मालवाहक वाहनों के लिए लेबाई, कैंटीन और विश्राम गृह आदि की सुविधाएं भी उपलब्ध करवाई जाएंगी। इसके लिए उद्योग विभाग के द्वारा जरूरी कवायद शुरू कर दी गई है। बिहार राजस्व सेवा के सैकड़ों अफसरों को नहीं मिलेगा वेतन। बिहार सरकार के राजस्व विभाग के संयुक्त सचिव कंचन कपूर के द्वारा राज्य के सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिखकर यह जानकारी दी गई है कि बिहार राजस्व सेवा के वैसे अधिकारी जिनके अद्यतन मूल सेवा पुस्तिका मुख्यालय में 15 दिसंबर 2023 तक जमा नहीं किए गए हैं, उनका दिसंबर से सेवा पुस्तिका जमा होने के दिन तक के वेतन का भुगतान नहीं होगा। बता दें कि संयुक्त सचिव के द्वारा लिखे गए पत्र के अनुसार अब तक राज्य के कुल 12 जिलों के द्वारा मुख्यालय के निर्देश पर अद्यतन मूल सेवा पुस्तिका जमा किया गया है, जिसमें shiekhpura, पूर्वी चंपारण, अरवल, सहरसा, जमुई, गया, katihar, khagaria, kishanganj, kaimur, सिवान और vaishali के नाम शामिल है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि तीन जिले मुंगेर, sitamarhi और अररिया से एक भी अधिकारी की सेवा पुस्तिका जमा नहीं की गई है। वहीं बाकी अन्य कुछ जिलों से कुछ कुछ अधिकारियों के सेवा पुस्तिका जमा किए गए हैं। ऐसे में जिन जिलों के द्वारा अधिकारियों की सेवा पुस्तिका जमा करा दी गई है उन्हें वेतन मिलेगा, जिनके द्वारा नहीं कराया गया है उन्हें वेतन से वंचित रहना पड़ेगा और जिन जिलों से कुछ कुछ सेवा पुस्तिका जमा कराई गई है उन्हें छिटपुट वेतन मिलेगा। ललन सिंह के इस्तीफा पर केसी त्यागी का बयान। बीते दिन देश की राजधानी दिल्ली में जेडीयू की राष्ट्रीय पदाधिकारी की बैठक आयोजित की गई। वहीं बैठक के बाद जेडीयू के राष्ट्रीय सलाहकार और मुख्य प्रवक्ता केसी त्यागी के द्वारा ललन सिंह को लेकर चल रही खबरों पर अपनी टिप्पणी दी गई। दरअसल जब उनसे मीडिया के द्वारा पूछा गया कि क्या ललन सिंह जेडीयू के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देंगे, इस पर उन्होंने कहा कि ललन सिंह क्यों इस्तीफा देंगे, ललन सिंह और नीतीश कुमार के साथ मैं 48 वर्षों से हूं, ऐसे में अगर हम लोग मिलते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम इस्तीफा देने जा रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने आज जेडीयू की होने वाली बैठक को लेकर जानकारी देते हुए बताया कि आज होने वाली कार्यकारिणी बैठक में राजनीतिक हालत पर चर्चा किए जाएंगे। वहीं राष्ट्रीय परिषद की बैठक में कई प्रस्ताव पास होंगे, जिसकी जानकारी शाम छह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जाएगी। बीजेपी की लवकुश यात्रा 2 जनवरी को अयोध्या के लिए होगी रवाना। 22 जनवरी को अयोध्या में बने भव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर बिहार में खूब उत्साह देखने को मिल रहा है। इसी कड़ी में बिहार बीजेपी के द्वारा 2 जनवरी 2024 को बिहार की राजधानी patna स्थित भाजपा कार्यालय से सबके सिया सबके राम स्लोगन के साथ लवकुश यात्रा निकाली जाने वाली है। बता दें कि इस लवकुश यात्रा को बिहार बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा 2 जनवरी को दोपहर एक बजे हरी झंडी दिखाकर रवाना की जाएगी। इस बात की जानकारी प्रदेश उपाध्यक्ष सरोज रंजन पटेल के द्वारा एक प्रेस वार्ता में घोषणा करते हुए दी गई है। उन्होंने बताया कि यह रथ यात्रा बिहार के सभी जिलों से होते हुए बक्सर के रास्ते अयोध्या जाएगी। इस यात्रा का समापन 22 जनवरी को होगा। लवकुश समाज कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए इस रथ यात्रा का आयोजन कर रही है। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब जीतेगी ये टीम, युवराज की भविष्यवाणी। भारत के टी ट्वेंटी विश्व कप विजेता खिलाड़ी गौतम गंभीर और युवराज सिंह के द्वारा वर्ष 2024 में होने वाले आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब कौन सी टीम जीतेगी, इसको लेकर भविष्यवाणी की गई है। दरअसल एक इंटरव्यू में युवराज सिंह और गौतम गंभीर के द्वारा बताया गया कि टी ट्वेंटी विश्व कप में भारत को किस टीम से खतरा हो सकता है। एक तरफ जहां गौतम गंभीर के द्वारा अफगानिस्तान, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का नाम लिया गया, उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान उन परिस्थितियों में बहुत खतरनाक हो सकता है, ऑस्ट्रेलिया के पास प्रभावशाली खिलाड़ी हैं और इंग्लैंड टी ट्वेंटी क्रिकेट उसी तरह खेलते हैं जैसे वो इसे खेलना चाहते हैं। वहीं दूसरी ओर युवराज सिंह के द्वारा कहा गया कि मेरा दृष्टिकोण अलग है, मुझे लगता है कि दक्षिण अफ्रीका को जीतना चाहिए। उन्होंने सफेद गेंद वाला टूर्नामेंट नहीं जीता है, मैंने वनडे विश्व कप में उनकी प्रगति देखी है। पाकिस्तान भी बहुत खतरनाक है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मुगल शासक बाबर का बेटा हुमायूं 1530 में इसका उत्तराधिकारी बना। कलकत्ता में उन्नीस सौ बहत्तर में मेट्रो रेल का काम शुरू हुआ। भारतीय क्रिकेटर सुनील गावस्कर ने उन्नीस सौ तिरासी में टेस्ट क्रिकेट में अधिकतम 236 रन वेस्टइंडीज के खिलाफ बनाए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष वोमेश चंद्र बनर्जी का जन्म अठारह सौ चौवालीस में हुआ। प्रसिद्ध साहित्यकार गिरिधर शर्मा चतुर्वेदी का जन्म अठारह सौ इक्यासी में हुआ। कन्नड़ भाषा के कवि व लेखक कुप्पाली वेंकटप्पा पुटपप्पा का जन्म 1904 में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय फिल्म निर्देशक तथा ख्याति प्राप्त धारावाहिक रामायण के निर्माता रामानंद सागर का जन्म 1917 में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता राजेश खन्ना का जन्म 1942 में हुआ। प्रसिद्ध आलोचक, प्रमुख मीडिया विश्लेषक, साहित्यकार, स्तंभकार और वरिष्ठ मीडिया समीक्षक सुधीश पचौरी का जन्म उन्नीस में हुआ। राष्ट्रीय विचारधारा के समर्थक और यूनानी पद्धति के प्रसिद्ध चिकित्सक हकीम अजमल खां का 1927 में निधन हुआ। प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री, संगीतज्ञ एवं हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक ओंकार नाथ ठाकुर का उन्नीस सौ सड़सठ में निधन हुआ। प्रसिद्ध चित्रकार मंजीत बाबा का 2008 में निधन हो गया। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक खाता के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक खाता के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि ऐसा दावा किया जा रहा है कि अगर ग्राहक का पैन कार्ड अपडेट नहीं है तो उसका इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक खाता 24 घंटे के भीतर ब्लॉक कर दिया जाएगा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है। इंडिया पोस्ट ऑफिस कभी भी ऐसा कोई संदेश नहीं भेजता। कभी भी अपनी व्यक्तिगत और बैंक जानकारी किसी के साथ साझा न करें। व्हाट्सएप में आप बिना नंबर एक्सचेंज किए करें चैट। व्हाट्सएप में जल्द आप बिना नंबर एक्सचेंज किए भी एक दूसरे के साथ जुड़ पाएंगे। कंपनी यूजर नेम फीचर पर काम कर रही है और ये वेब बीटा यूजर्स को मिलने लगा है। यूजर नेम फीचर के तहत आप किसी भी व्यक्ति को उसके यूजर नेम की मदद से अपने व्हाट्सएप में ऐड कर और फिर उससे चैट कर सकते हैं। ऐसे लोग जिन्हें आप यूजर नेम की मदद से अपने साथ जोड़ेंगे उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नहीं दिखेगी, यानी आपको उनका मोबाइल नंबर नहीं दिखाई देगा। फिलहाल ये फीचर केवल वेब बीटा यूजर्स को मिला है। पूर्व में इस फीचर को एंड्रॉइड बीटा टेस्टर्स के पास भी देखा गया था। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। व्हाट्सएप का यूजर नेम फीचर लोगों की प्राइवेसी को और बेहतर बनाने में मदद करेगा। यूजर नेम फीचर अन्य सोशल मीडिया ऐप्स की तरह ही काम करेगा और हर व्यक्ति का एक यूनिक यूजर नेम होगा। वेबसाइट के मुताबिक आप अपने यूजर नेम को बदल भी पाएंगे। हालांकि अभी ये पता नहीं है कि इसके लिए समय सीमा क्या होगी। पीएम मोदी से बात करने के लिए करें ऑनलाइन आवेदन। अगर आप भी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आपके पास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात करने का सुनहरा अवसर है। दरअसल कुछ महीनों में बच्चों की बोर्ड की परीक्षा की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में बच्चों में परीक्षा का तनाव होता है। इसी को देखते हुए प्रधानमंत्री छात्र छात्राएं, अभिभावक व अध्यापकों के साथ चर्चा करेंगे। मालूम हो कि परीक्षा पर चर्चा में भाग लेने के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख बारह जनवरी दो हजार चौबीस तक निर्धारित की गई है। इसमें छठी से बारहवीं तक के छात्र छात्राएं शामिल हो सकते हैं और साथ ही इसमें शामिल होने के लिए शिक्षक या अभिभावक भी अपना आवेदन कर सकते हैं। चयन के लिए ऑनलाइन रचनात्मक प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी, जिसमें विजेता होने वाले को एग्जाम वॉरियर पुस्तक मिलेगा और साथ ही इस प्रतियोगिता के जरिए ही चयनित होने वाले विजेताओं को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात करने का मौका मिलेगा। वहीं सत्र पूरा होने के बाद उन्हें प्रशस्ति पत्र और परीक्षा पर चर्चा कर दी जाएगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस मनाया गया? ऑप्शन ए 25 दिसंबर 2023, ऑप्शन बी 26 दिसंबर 2023, ऑप्शन सी 27 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी 28 दिसंबर 2023।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 27 दिसंबर 2023। अगला सवाल, हाल ही में भारत का क्या पहली बार एक लाख का करोड़ रुपए के आंकड़े को पार हुआ है? ऑप्शन ए रक्षा उत्पादन, ऑप्शन बी कृषि उत्पादन, ऑप्शन सी जूट उत्पादन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रक्षा उत्पादन। अगला सवाल, हाल ही में योगी आदित्यनाथ जी द्वारा किसकी मूर्ति का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑप्शन बी पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, ऑप्शन सी पूर्व प्रधानमंत्री चरण सिंह जी, ऑप्शन डी पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पूर्व प्रधानमंत्री चरण सिंह जी। अगला सवाल, निम्न में से कौन चौकीदारी कर बंदी आंदोलन के नेता थे? Option A Anurag Singh, option B Ganga Prasad, option C Jagannath Prasad, option D Jagat Narayan Lal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुराग सिंह। अगला सवाल, patna स्वदेशी लीग की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए मई उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन बी मई 1930, ऑप्शन सी मई 1931, ऑप्शन डी मई 1932। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मई 1930। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है अरशद अंसारी, संजय पांडे, राजीव कुमार, काजल कुमारी, मोहम्मद इरफान, विवेक मिश्रा, सदुल्लाह पलवी, संतोष कुमार, ऋषिकेश शाह, अतीक खान, मोहम्मद शकीर हुसैन, गुड्डू कुमार, संजय कुमार, राजकिशोर महतो, रमन कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है 2023 का सबसे यादगार समय आपके लिए कौन सा रहा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।